बिहार के गया में अमानवियता की हद बार करने वाली घटना सामने आई है यहां तबंगों ने दलित युवक को अपना और दूसरों का धूप चटवाया साथ अप्रैल की इस घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल है चानकारी के अनुसार गया जिले के वजीर गंज प्रखंड की घुरियावा पंचायत में युवक को थूप चटवाया गया तरजनों लोगों की उपस्थिती में उसे गाली गलोज और जातिवादी अपशब्द कहते हुए चान से मारने की धंकी दी गई इसी बीच मुख्या के समर्थों ने उसे थूप कर चटवाया कान पकर कर उठख बैठख भी करवाई गई इतने सजी नहीं भरा तो उन्होंने उसे दूसरों का फेका हुआ थूप भी चटवाया युवक ने डर के मारे जो कहा गया वो करता रहा गटना की जानकारी मिलने और वीडियो सामने आने के बाद गया के SSP आदित्य कुमार ने कहा कि मामला बेहत गंभीर है हमने तो अफसरों की टीम को लगाया है वीडियो की चांच के साथ साथ आरोपियों की गिरफतारी की तैयारी शुरू हो गई है वीडियो वाइरल हुआ था जो एक बहुत ही अफमान जनक कटना इसमें जिखाई गया थी कि एक लड़के को तूप चटना ही जानी थी वीडियों में तुछ लोगों के त्वारा एक कमरे के अंदा इसमें तुरण कारवाई करते हुए एडिश ने इसकी निद्गत में एक तीम बना के तुरण देजा गया था उना से इस बात का सत्यापन जो कराया गया तो बात यह सही नहीं की सब्सक्राव किया गया है इसमें लोगों ने तुरण कारवाई करते हुए केस नमबद बन 59 और 21 जो है वजीर गन्थाना में लॉज हुआ है सब्सक्राव के अंदर और इसमें छे लोग एक बिठल सिंग उद्धरमेंदर कुमार एक गौतम कुमार एक दिलीब मांजी विजय मांजी इंदल मांजी और लाल जीद कुमार इनको गाउं कड़ोनाम से गतार किया गया है और इनको फॉर्वर्ड किया गया है रटना सकते थी इसमें लड़की के परिवार वाला भी जोसका लड़की का फादर था उसने भी इसमें शामिल था उसको भी पकड़के बेजा गया है उसके भाई को भी पकड़के बेजा ग एक ही समदाय के लड़के द्वारा लड़की को भगा कर ले जाने से सम्बंधित है। दोनों परिवार लड़का लड़की को खोच कर अपने गाउं ले आए और गाउं के ही एक पूर्व मुख्या अबलू सिंग उर्फ अभै सिंग के दरवाजे पर ले गए। अभै सिंग की अध्यक्षता में पंचायद की गई जिसमें एक व्यक्त के द्वारा धूग जमीन पर गिरा कर धनित यूवक मनूज मांजी से चटवाया गया।